नमस्कार दोस्तों मेरा नाम अभी शेख है आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल सैटल्मेंट टीव अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब बटन दिखाई दिरोगा उसको प्रेस के लिजेगा उसके बगल में एक बैल सबसे पहले नोटिविकेशन आपके पास पहुँच जाए दोस्तों मैं रोज ही नए-एक बारे में बताता हूँ और आज बी मैं आपको बताने वाला हूँ दो best loan applications तो ये जो two best instant loan apps हैं ये बहुत ही कमाल किये हैं 100% working है मई 2023 में अगर आप सिर्फ आधर कड़ और pencard से loan लेना चाते हैं या credit line लेना चाते हैं credit limit लेना चाते हैं तो आप इस video को continue and तक watch करते रहेगा और साथी साथ मैं आप लोगों के लिए एक जानकारी देदू इसमें मैंने दो आपको application बताई है एक application पर आपको सिर्फ आधर कड़ pencard से limit मिल जाएगी एक में आप से income proof अगरा लिया जा सकता है ठीक है तो बिना sales लिप बिना bank statement अगर आप loan लेना चाते हैं NBFC registered loan applications से तो आप इस video को continue and तक watch करते रहेगा कुछ बातों का आपको भी से ध्यान रखना है अगर आप इन online loan applications का use कर रहे है loan को time पर चुकाईएगा जिससे आपका civil score एम पर नहीं होगा साथी साथ आपको बविस्ति में अन्ने परशानिया नहीं आएंगी इसके अलाबा loan तभी ले इन online loan applications से जब आपको urgent या emergency नीड हो एक और जरूरी बार play store में बहुत सारी फरजी loan application मौझूद है तो ऐसी किसी भी loan application को install मत कीजेगा जब तक आप किसी loan application की NBFCI bank के बारे में ना जानते हो आप install मत कीजेगा बिल्कुल भी क्योंकि अगर आप किसी भी फरजी loan application को install कर लेते हैं तो आप किसी ना किसी problem में फस सकते हैं आपकी contact list को hack करके आपको harassment किया जा सकता है साधी साथ आपकी gallery को भी hack करके आपको harassment किया जा सकता है तो इन सब बातों से बचें हमेशा NBFCI bank registered application से ही loan apply करें और loan apply करने से पहले सभी terms and conditions, loan agreement letter, sense and letter about this app का section बगर अध्यान से पढ़े और बार-बार बहुत सारी loan application से भी loan apply मत कीजेगा इससे भी आपके civil score में negative impact पड़ता है अब मैं सीज़े चलता हूँ पिले श्टोर पर बताता हूँ दो best instant loan applications के बारे में तो दोस्तों पहली जो loan application है इसके बहुत ही कम download हुए है आप देख सकते हैं कि बहुत पचास हजार ही download हुए है और यहाँ पर आपको दस हजार रोपे से लेकर पचास हजार रोपे तक का loan मिल सकता है और यहाँ पर जो loan मिलता है वो मिलता है मैकसिमम 1178 रोपे 82 पैसे है जिसमें include रहेगा GST ठीक है tenure की अगर बात की जाए तीन महीने से लेकर 6 महीने तक का आपको मिल सकता है और यहाँ पर देखिए personal loan मिलता है salary and individual के लिए example के तोर पे इनोंने salary advance loan के बारे में बताया है जिसमें loan amount 30,000 दिखाया 10 और 6 महीने interest rate 23% per annum reducing principle balance interest calculation के basis पर और यहाँ पर एनोल पर संटेज रेट 32% चार्ज किया गया है यहाँ होती है 509 रुपे की और total interest यहाँ पर जाता है 509 को इंटू 6 यानि 30,000-30,000 यानि 1814 रुपे यहाँ पर इंट्रेस्ट लगेगा processing fee की बात की जाए 942 रुपे 82 पैसे चार्ज की जाएगी disperse होगा 30,000 में से 943 रुपे माइनस करकी यानि 29,057 रुपे टोटल amount pay होगा यहाँ पर 3509 रुपे इंटू 6 यानि 31,844 रुपे टोटल कॉस्ट लोन की पड़ेगी जिसमें interest amount of processing fee अगर चार्ज की जाएगी तो यहां पर चार्ज की जाएगा तो यह एक एक एक्जामपल की तौर पर यहां बताए गया है और यह जो एप्लिकेशन है बर्क करती है यानि सर्प करती है जिन union territory और स्टेट्स में उनके नाम यहां दिये हुए हैं दिल्ली हर्याना पंजाब उत्ता प्रदेश हिमाचल प्र देखिए इनकी जो NBFC है बो है गनेश लीस्पिन प्राइवेट लिमिटेड और है ट्रांजेक्ट्री टैक्नोजी प्राइवेट लिमिटेड जिसको लैंडबॉक्स भी बोलते हैं लैंडबॉक्स की ऑफिसल वैपसाइट पर जाकर भी मैंने चेक किया है क्योंकि हमारे सब बताया है कि अप्लिकेशन फिलाल बर्क कर रही है और जो लोन प्राप्त हुआ था उनको 20,000 रुपए का और काफी आसानी से लोन प्राप्त हो गया था और यहां पर देखिए बहुत जो है मतलब डिटेल में बताया गया है इस अप्लिकेशन के वारे में तो अगर आप सब्सक्राइब यहां पर आप से लिए सकता है तो अगर आपके पास यहां पर लोन अप्लाइब कर सकते हैं अगर नहीं है तो सिर्फ आपको लोन प्राप्त हो सकता है लेकिन यह डिपैंड करेगा आपके रिस्क प्रोफाइल पर ठीक है कॉंटक करना चाते हैं तो आप इन इसका मैं खुद भी यूज़ करता हूँ सिर्फ अधर रकड पैन कार्ड से आपको यहां पर लिमिट मिल सकती है नाम है जाइब इंस्टेंट परसनल लोन अप जाइब की अगर मैं बात करूं तो यहां पर आपको क्रेड़ लाइन मिल सकती है पांच लाग रुपे तक की और इसी क्रेड़ लाइन से आप लोन ले सकते हैं और प्री में चैक कर सकते हैं यूटिलिटी बिल पेमेंट कर सकते हैं और बाकी और भी यहां पर सर्विसिज वगारा प्रोवाइड कर आती है अप्लिकेशन तो मिनमम मंतली से लिए अगर आपकी 15,000 रुपे और आपके पास इसे सिर्फ आदरकर पैंकार्ड से उस लिमिट को अक्टिवेट कर सकते हैं जो लिमिट यहां पर मिलती है बो मिलती है 5,000 रुपे से लेकर 5,000 रुपे तक की जिसको क्रेड़िट लाइन बोलते हैं 18 से लेकि 36% पर एनमें का इंटरस्ट रेट रेंज तीन महीने से लेकि 12 म सब्सक्राइब कर सकते हैं लेंडिंग पार्टनर्स की बात की जाए तो आर्पी एन फेंटर लीजन सेक्यूर्डी प्राइबिट लिमिटेट के द्वारे यहां पर लोन प्रोवाइड करा जाता है रिचार्ज बगरा भी कर सकते हैं इसे लेंटर बुकिंग कर सकते हैं और प्रोवाइब कैस आपको बहुत सारे यहां पर बेनीफिट्स हैं इस एक्प्लिकेशन के अगर आपको यहां पर लिबशम मिल जाती तो बहुत ही कमाल की एन धोनों से फिलाल अभी लोन मिल रहा है और मैं2023 में 100% बर्किंग है दोनों ही करना चाहते हैं कर सकते हैं और माली जी अगर आपको एक लाख रुपे की क्रेट लाइन मिलती है और अगर आप उसमें से केवल पच्छेस हजार रुपे यूज करते हैं तो आपको केवल पच्छेस हजार पर ही इंटरस्ट पे करना होगा तो यह जरूर ध्यान रख लिजेगा कि क्रेट आमांट यूज करना चाते हैं तो दोस्तों यह थी टू बैश्ट इंस्टैंट लोन एप और उसक्रिप्शन में मैंने आपको लिंक दिया है टू बैलेंस लोन एप्लिकेशन का अगर आप मेरे लिंक से टू बैलेंस पर लोन एपलाई करेंगे काफी जादा चांसे रहेंग तो चाहें आप नाभी से कर रहे हैं टू बैलेंस से लोन एपलाई कर रहे हैं या जाइब से कर रहे हैं या आप मनी लोजी से कर रहे हैं या किसी भी NBFC या बैंक रिश्टर लोन एप्लिकेशन से अगर आप लोन एपलाई कर रहे हैं टर्मस और कंडिशन लोन एग्रिमें झाल झाल